हेलो सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। आज हम कर रहे हैं important topic that is unpaid seller. Unpaid seller का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में आएगा ही आता है, आता ही आता है unpaid seller. तो unpaid seller के लिए हमने एक ये चार्ट बना रखा है, आप इस चार्ट के अकॉर्डिंग सारे के सारे सेक्शंस अभी लर्न कर लेते हैं। ठीक है जी, ये क्या कह रहे हैं जी, सेक्शन क्या कह रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं unpaid seller. अब ध्यान से देखते जाएं विच सेक्शन बात करेंगे आज हम। unpaid seller की डेफिनेशन किसने दी, सेक्शन 45 सबसेक्शन 1। उसके बाद सेक्शन 46 कहता है right of unpaid seller. Right of unpaid seller कितने हैं जी, दो। पहला क्या है राइट अगेंस्ट गुड्स और दूसरा क्या है राइट अगेंस्ट बायर। जो राइट अगेंस्ट गुड्स हैं वो होते हैं जी तीन। सबसे पहला कौन सा है राइट ऑफ लियन, दूसरा है राइट ऑफ एसआईटी और तीसरा राइट ऑफ रीसेल। अब इसकी भी बाइफर्केशन करते हैं लाइन से सेक्शन। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो लाइन से सेक्शन है। सेक्शन 45(1 किस चीज़ का है जी, unpaid seller का मीनिंग। सेक्शन 46 किस चीज़ का है, right of unpaid seller. Section 47, 48, 49 जी लाइन से चलते हैं लियन के। 50, 51, 52 किसके चलेंगे, SIT stoppage in transit. Section 53 और उसके बाद है राइट टू रीसेल सेक्शन 54। बड़े आराम से लाइन से सेक्शन अभी याद करा देता हूं आपको। सेक्शन 45 सबसेक्शन 1 क्या किस चीज़ का है, unpaid seller की डेफिनेशन का। सेक्शन 45 के बाद कौन सा है, सेक्शन 46। 46 इसका है राइट ऑफ unpaid seller. उसके बाद लाइन से लिख-, लिखते जाएं <clears throat> 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54। पहले तीन किस चीज़ के हैं जी, लियन के। अगले तीन किस चीज़ के हैं जी, एसआईटी के। सेक्शन 53, 54 फिर अलग हैं। अब इनकी बात करते हैं जरा ध्यान से। सेक्शन 47 कहता है साहब सेलर का लियन, क्या चीज, सेलर का लियन, कैसे लियन लगता है, कब लियन लगता है। सेक्शन 48 कहता है हमें पार्ट डिलीवरी। क्या कह रहे हैं जी, अगर आप, अगर सेलर ने पार्ट डिलीवरी कर दी और पार्ट डिलीवरी नहीं करी तो क्या वो जो बची हुई पार्ट डिलीवरी जो सेलर की पोजीशन में है क्या उस पर लियन लगा सकता है? आंसर इज यस। इसका केस स्टडी में क्वेश्चन भी बन सकता है। आपने वहां सेक्शन 48 कोट करके आना है कि सेलर ने कुछ, अ, पार्ट में डिलीवरी कर दी और पार्ट डिलीवरी अभी सेलर ने नहीं करी, उसकी पोजीशन सेलर के पास ही है और सेलर बन गया unpaid seller, तो क्या unpaid seller उस पार्ट डिलीवरी की डिलीवरी करने से मना कर सकता है, लियन लगा सकता है? आंसर इज बिग यस। उसके बाद बात करता है टर्मिनेशन ऑफ लियन। लियन हमारी खत्म कैसे होती है, बात कौन बताएगा, सेक्शन 49। उसके बाद आता है जी stoppage in transit. Stoppage in transit के कितने सेक्शन है जी, तीन, 50, 51 एंड 52। 50 क्या कहते हैं जी, राइट ऑफ एसआईटी, एसआईटी का राइट कैसे लगाया जा सकता है। 51 कहता है साहब ट्रांजिट क्या होती है, रास्ता क्या होता है, बात कौन बताएगा, सेक्शन 51। और इस एसआईटी को इफेक्ट में कैसे लाया जा सकता है, बात कौन बताएगा, सेक्शन 52। उसके बाद बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन है दैट इज सेक्शन 53। सेक्शन 53 कहता है साहब इफेक्ट ऑफ, इफेक्ट ऑफ सब सेल और प्लेज बाय द बायर। अगर बायर ने गुड्स को आगे फर्दर रीसेल कर दिया है या प्लेज कर दिया है और जो सेलर है वो unpaid seller बन गया, तो unpaid seller के राइट, राइट अगेंस्ट गुड्स में जो राइट ऑफ लियन है या जो राइट ऑफ एसआईटी है उसमें क्या कोई चेंज आएगा? Answer is big no. तो यहाँ से भी केस स्टडी बना के क्वेश्चन दिया जा सकता है कि सेलर ने बायर को गुड्स ट्रांसफर करी, गुड्स अभी रास्ते में है और ब-, सेलर बन गया unpaid seller, और इस दौरान बायर ने उस गुड्स को एक नए बायर को बेचने का एग्रीमेंट कर लिया, तो क्या बायर सेलर unpaid seller जो है क्या वो एसआईटी लगा सकते हैं? Answer is yes. क्या वो लियन भी लगा सकते हैं? Answer is yes. यानी कि, यानी कि बायर के द्वारा गुड्स को अगर सब सेल कर दिया जाए या प्लेज कर दिया जाए तो सेलर के किसी भी राइट में कोई चेंज नहीं आएगा, वो एसआईटी भी लगा सकता है, लियन भी लगा सकता है। उसके बाद बात करते हैं जी राइट टू रीसेल। रीसेल बड़ा इंटरेस्टिंग है, यहाँ पढ़ते हैं पहले राइट ऑफ रीसेल। रीसेल करते हैं तो दो तरह की बातें हैं जी, या तो गुड्स मेरी कौन सी होंगी पेरिशेबल, या गुड्स कौन सी होंगी जी अपनी पेरिशेबल, या गुड्स कौन सी होंगी नॉन पेरिशेबल। पेरिशेबल गुड्स कौन सी जो खराब हो जाएँगी। अगर गुड्स ऐसी हैं जो खराब हो जानी है तो उसके लिए नोटिस की रिक्वायरमेंट नहीं है, नो नोटिस is required. लेकिन अगर साहब गुड्स हैं नॉन पेरिशेबल, गुड्स खराब नहीं होने वाली, तो हमने सेलर को जो unpaid seller बन गया उसको कहा कि साहब आपको नोटिस देने की रिक्वायरमेंट है। अब अगर नोटिस देने की रिक्वायरमेंट है और हमने नोटिस दिया है और फर्दर रीसेल कर दी गई है, रीसेल करने से प्रॉफिट हो गया तो प्रॉफिट किसका माना जाएगा? unpaid seller का, और लॉस किसका माना जाएगा? ओरिजिनल बायर का। यही कहानी, सेम कहानी कब चलेगी? पेरिशेबल गुड्स में। पेरिशेबल गुड्स में नोटिस देना ही नहीं है, और अगर बिना नोटिस दिए हमने रीसेल कर दिया और रीसेल पर अगर प्रॉफिट हो गया तो प्रॉफिट किसका? unpaid seller का, और लॉस किसका? ओरिजिनल बायर का। बट, बट किंतु परंतु लेकिन गुड्स कौन सी हैं? नॉन पेरिशेबल। नॉन पेरिशेबल मतलब खराब नहीं होने वाली, और लो ने कहा कि भाई साहब नोटिस आपको देना रिक्वायर्ड है और हमने नोटिस नहीं दिया, हे परमात्मा हम unpaid seller हैं, नॉन पेरिशेबल गुड्स हैं, हमें नोटिस देना चाहिए था, हमने नोटिस नहीं दिया। लोग कहता भाई तुम्हारी गलती है, तुमने नोटिस नहीं दिया। और अगर रीसेल से प्रॉफिट हो जाता है तो प्रॉफिट किसका माना जाएगा? ओरिजिनल बायर का माना जाएगा, और लॉस किसका माना जाएगा? unpaid seller का माना जाएगा। फिर बात करते हैं जी right against buyer. Right against buyer में यहाँ पर हमने सेक्शन 54 तक कर लिया था, उसके बाद सेक्शन स्टार्ट हो जाता है हमारा 55 शू फॉर द प्राइस, उसके बाद आएगा 56 डैमेज फॉर नॉन एक्सेप्टेंस, उसके बाद आएगा 60 repudiation of contract before due date. ये जो 60 आएगा इसमें आएगा before due date, before due date. 61 ये 1 किसके जैसा है? आई के जैसा, ये क्या हो गया? शू फॉर इंटरेस्ट। तो अभी तक हमने कौन कौन से सेक्शन करे? सेक्शन 45 सब सेक्शन 1 किसके लिए बारे में बता रहा है कि साहब unpaid seller कौन होता है। सेक्शन 46 किसके बारे में बता रहा है? राइट ऑफ unpaid seller. उसके बाद बात करते हैं इसके दो पार्ट, राइट अगेंस्ट गुड्स और दूसरा क्या है? Right against buyer. Right against goods की चर्चा करें, सबसे पहले क्या आएगा? सेक्शन 47, 48, 49, ये तीनों किसी के हैं? लियन के। सबसे पहले 47 क्या बोलेगा? सेलर्स का लियन। उसके बाद 48 क्या कहता है? पार्ट डिलीवरी अगर कर देते हैं तो क्या पार्ट डिलीवरी पे लियन लगा सकते हैं? Answer is big yes. और 49 कहता है कि भाई साहब लियन टर्मिनेट कैसी होती है, खत्म कैसी होती है? जब फिजिकली गुड्स सेलर की पोजीशन से चली जाती हैं तो वहाँ पर लियन क्या हो जाता है? खत्म। उसके बाद तीन सेक्शन, सेक्शन 50, सेक्शन 51, 52।
और ये वाले सेक्शन किसके हैं? SIT, stoppage in transit. Stoppage in transit का सेक्शन 50 क्या बोलता है? राइट ऑफ एसआईटी। 51 क्या कहता है? ड्यूरेशन ऑफ एसआईटी। और 52 क्या कहता है? How SIT, SIT is affected. उसके बाद सेक्शन 53 कहता है कि अगर बायर के द्वारा गुड्स को फर्दर सबसेल या फर्दर प्लेज कर दिया जाएगा तो क्या सेलर जो unpaid seller बन गया उसके किसी भी रेट पे इफेक्ट आएगा? आंसर is big no. उसके बाद बात करता है रीसेल। रीसेल का सेक्शन क्या है? 54, और इस 54 को आगे डिटेल में हमने कर लिया था। ये रहा हमारा आगे डिटेल में। अगर भैया हम रीसेल करना चाहते हैं और गुड्स कौन सी हैं? पेरिशेबल, तो नोटिस की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। नोटिस की बिना नोटिस दिए अगर हमने फर्दर रीसेल कर दिया और रीसेल में प्रॉफिट हो गया तो प्रॉफिट किसका? unpaid seller का, और लॉस किसका? ओरिजिनल बायर का। ये जो लॉस ओरिजिनल बायर का लिखा गया है इसका मतलब हम ओरिजिनल बायर से डैमेज के रूप में पैसा मांग सकते हैं। हम कौन है? Unpaid seller. दूसरा केस, गुड्स कौन सी है जी? नॉन पेरिशेबल। नोटिस देना हमारी ड्यूटी है, नोटिस रिक्वायर्ड है और हमने नोटिस दिया है, हमने अपनी जान छुड़ा ली साहब, हमने नोटिस दे दिया। अगर नोटिस देने के बावजूद भी बायर चीज नहीं ले रहा है और मैं उसको फर्दर रीसेल कर रहा हूं तो रीसेल का प्रॉफिट मेरा यानी कि unpaid seller का और लॉस किसका? ओरिजिनल बायर का। लेकिन नोटिस देना हमारी ड्यूटी है और हम नोटिस नहीं देते तो रीसेल कर देते हैं। रीसेल करने से जो प्रॉफिट होगा वो किसका होगा? ओरिजिनल बायर का, और जो लॉस होगा वो किसका होगा? unpaid seller का। उसके बाद बात करते हैं जी right, right against buyer. Buyer के अगेंस्ट राइट है सेक्शन 55, 56, 56 के बाद सीधे कौन से हैं? 60, 61। सबसे पहले अगर, अगर आप लियन नहीं लगा पाए, लियन नहीं लगा पाए तो आप क्या लगाओगे? एसआईटी। अगर आप लियन और एसआईटी में से कोई भी एक लगा लेते हो तो आप सेक्शन 54 रीसेल लगा सकते हो। लेकिन अगर आप लियन भी नहीं लगा पाए, एसआईटी भी नहीं लगा पाए तो आपके पास राइट टू रीसेल आएगा ही नहीं, और राइट टू रीसेल आए नहीं तो आपके पास क्या आएगा? Right against buyer. Right against buyer में सबसे पहले आप उससे केस करके मांगोगे प्राइस। दूसरी बात, अगर उसने गुड्स की डिलीवरी लेने से मना कर दिया है, गुड्स एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, तो हम सिर्फ क्या मांग लेंगे? डैमेज। और सेक्शन 60 वही है, अगर सामने वाली पार्टी ने ड्यू डेट से पहले परफॉर्मेंस से मना कर दिया तो मेरे पास दो ऑप्शन है कि मैं एंटिसिपेटरी ब्रीच को एंटिसिपेटरी ब्रीच मानूंगा, ड्यू डेट का वेट करूंगा, या मैं गुस्से में आ जाऊंगा, मैं एंटिसिपेटरी ब्रीच को एक्चुअल ब्रीच मानूंगा और उस दिन केस कर दूंगा और उसी दिन डैमेज मांग लूंगा। Repudiation before due date, that is section 60। और सेक्शन 61 क्या था? स्यू फॉर the interest. अगर बायर ने पेमेंट लेट दी है तो अपन कहेंगे साहब पेमेंट तो आपको देनी पड़ेगी, प्लस उसका क्या देना पड़ेगा? इंटरेस्ट। तो अब तक हमने जो पढ़ा है उसको दोबारा से सेक्शन वाइज अगर हम करने की कोशिश करें तो मैं फिर से आपको बता देता हूं। यहां पर आएगा सबसे पहले सेक्शन 45 सब सेक्शन 1, उसके बाद आएगा 46, उसके बाद तीन सेक्शन लाइन से चलेंगे 47, 48, 49, उसके बाद लाइन लगेगी, फिर सेक्शन 50, 51, 52, फिर लाइन लगेगी, फिर ये आएगा 53 और यहाँ पर आएगा 54। ये पहले तीन सेक्शन किस चीज़ के हैं जी? लियन के। ये पे अगले तीन सेक्शन किसके हैं? एसआईटी के। ये सेक्शन 53 क्या है? Further pledge, further pledge, further resale वाला। फर्दर प्लेज या फर्दर रीसेल अगर बायर ने कर दिया तो unpaid seller के किसी भी राइट में कोई फर्क नहीं आएगा। सेक्शन 54 था रीसेल का। 54 के बाद कौन कौन से सेक्शन आएंगे? 55, 56, 56 के बाद सीधा कौन सा? 60 और 61। 55 में आप क्या मांगोगे? प्राइस। 56 में क्या मांगोगे?
डैमेज मांगोगे नॉन एक्सेप्टेंस की। 60 में क्या मांगोगे? Repudiation of contract before due date, DD. 61 किसके जैसा है? आ, ये 1 किसके जैसा है? आई के जैसा है। आप क्या मांगोगे? इंटरेस्ट। ये क्या थे? राइट अगेंस्ट बायर। ये सब क्या थे? राइट अगेंस्ट गुड्स। और ये सेक्शन 45 सब सेक्शन 1 क्या था? unpaid seller. 46 कहता है unpaid seller के भी कुछ वो क्या होते हैं? राइट। अब इससे पहले कि हम बुक के अकॉर्डिंग पढ़ना स्टार्ट करें, तीन सेक्शन और देख लेते हैं जो हमारे बीच में रह गए। ध्यान से देखें, 55, 56 के बाद हमने कौन सा सेक्शन पढ़ा था? सीधा 60। तो बीच वाले सेक्शन रह गए ना, बीच वाले सेक्शन 57, 58, 59, ये रहे हमारे सेक्शन 57, 58, 59, 60 एंड 61। ये क्या है? राइट। ये क्या है जी? राइट। किसके राइट हैं? बायर के। अच्छा अच्छा अच्छा, ये बायर के राइट हैं। हाँ, अगर बायर के राइट हैं तो अब की बार गलती कौन करे बैठा है? सेलर गलती करे बैठा है। अगर सेलर ने गलती करी है तो बायर के पास कौन कौन से राइट आएँगे? अगर सेलर ने, अ, डिलीवरी देने से मना कर दिया तो बायर नॉन डिलीवरी के लिए क्या मांग लेगा? डैमेज। नॉन डिलीवरी के लिए क्या मांग लेगा? डैमेज। और अगर रुपीज में डैमेज एडिक्वेट, एडिक्वेट रेमेडी नहीं है तो कोर्ट में कहेगा कि साहब मेरे को तो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करा दो, सेक्शन 58। उसके बाद है section 59 sue for breach of warranty. अगर वारंटी तोड़ी जाएगी तो सेक्शन 59, और ये 60 और 61 वहां पे भी थे, एज it is है, repudiation of contract before due date and section 61 sue for interest, ये दोनों सेम है। अब कह रहे हैं साहब बायर ने एडवांस पेमेंट कर दी, सेलर ने चीज देने से मना कर दिया, सेलर कहता है भाई अपने पैसे वापस ले। अरे पैसे के साथ ब्याज भी तो वापस लेंगे ना अपन। तो सेक्शन 57, 58, 59 के अलावा 60, 61 एज it is आएगा और राइट ऑफ बायर के अंदर। तो 57 ने क्या कहा? Damage for non delivery. Section 58 ने क्या कहा? स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। और सेक्शन 59 क्या कहता है? Sue for breach of warranty. अब अगर हम इन सभी सेक्शंस को बुक के अकॉर्डिंग पढ़ना स्टार्ट करें तो बहुत जल्दी हम पढ़ पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं साहब unpaid seller कौन होता है। सेक्शन 45 सबसेक्शन 1 में डेफिनेशन दी गई है unpaid seller. When the whole of the price has not been paid और tendered and seller had an immediate right of action for the price. अगर पूरा प्राइस नहीं दिया गया है तो when bill of exchange और other negotiable instrument has been received as a conditional payment and condition which has been received has not been fulfilled by reason of dishonour of the instrument. अगर आपको कोई negotiable instrument bill of exchange वगैरह दिया गया और वो डिसऑनर हो गया है तो सेलर क्या बन जाएगा? Unpaid seller. Unpaid seller के जो राइट हैं, इस सेक्शन 46 ने बताया कि साहब आपके पास दो राइट आएंगे, right against goods, right against buyer. अब बात करते हैं जी लियन। यहां पर एक वर्ड आपको याद रखना है, रिटेन। क्या वर्ड याद रखना है? रिटेन। क्या रिटेन करेंगे हम? पोजेशन। क्या रिटेन करेंगे हम? पोजेशन। हम कौन है? Unpaid seller. अगर सेलर किसी भी वजह से unpaid seller बन जाता है और गुड्स उसी के पास हैं तो वो गुड्स की डिलीवरी करने से मना कर देगा, that is called right of lien. कह रहे साहब अगर आपने गुड्स बेची हैं बिना उधार के, sold without any stipulation also to credit, when goods had been sold on credit but the term of credit has expired और बायर बिकम इंसॉल्वेंट। यहां लिखा हुआ है और, और where the buyer become insolvent. इन तीनों में से अगर एक भी कंडीशन पूरी हो जाएगी तो आप लियन लगा सकते हैं।
फिर बात करते हैं जी सेक्शन 48 जो मैंने बताया था पार्ट डिलीवरी। अगर सेलर ने पार्ट डिलीवरी कर दी और पार्ट डिलीवरी सेलर के पास है तो रिमेनिंग जो पार्ट डिलीवरी सेलर ने नहीं किया उस पर लियन लगाकर गुड्स की पोजीशन देने से मना कर सकता है। फिर बात करता है जी टर्मिनेशन ऑफ लियन। तीन कंडीशन है जब आपकी लियन टर्मिनेट हो जाएगी। पहला बड़ा आसान है, वेवर आपने माफ कर दिया, या बायर या बायर का एजेंट लॉफुली गुड्स की पोजीशन ले लेगा। When the goods, when the, when he, ही का मतलब है जी unpaid seller, deliver the goods to the carrier और other bailee for the purpose of transmission to the buyer without reserving the right of disposal of the goods. कौन से वर्ड आपको याद रखने हैं? Without reserving the right of disposal of the goods. फिर से बोलो मेरे साथ साथ, without reserving the right of disposal of the goods, without reserving the right of disposal of the goods. उसके बाद बात करता है राइट ऑफ एसआईटी। सबसे पहले बात करता है right of SIT. Right of SIT का सेक्शन कौन सा है जी हमारा 50। एसआईटी का मतलब क्या होता है? Stoppage in transit. Stoppage in transit के अंदर आपने क्या याद रखना है? रीगेन। क्या वर्ड याद रखना है जी? रीगेन। क्या चीज आप रीगेन करेंगे? पोजेशन को रीगेन करेंगे। और पोजेशन को रीगेन करने के लिए एसआईटी लगाने के लिए बायर का इंसोलवेंट होना कंपलसरी है। मैं दोबारा रिवाइज करा देता हूं, जब हम ऊपर पढ़ रहे थे राइट ऑफ एसआईटी तो बायर का इंसॉल्वेंट होना बहुत सारी कंडीशंस में से एक कंडीशन थी, लेकिन, लेकिन अगर बायर इंसॉल्वेंट नहीं हुआ है तो भी हम लियन लगा सकते हैं। बायर अगर इंसॉल्वेंट नहीं हुआ है तो भी अपन क्या लगा सकते हैं? लियन। लेकिन एसआईटी लगाने के लिए बायर का इंसॉल्वेंट होना क्या है? कंपलसरी। उसके बाद बात करता है सेक्शन 51। सेक्शन 51 कहता है भाई साहब ट्रांजिट कब होती है? जब गुड्स सेलर की पोजीशन से जा चुकी बायर या बायर के एजेंट की पोजीशन में नहीं आई, तो इसका मतलब गुड्स कहां पर है? रास्ते में है। कई बार रास्ता शुरू ही नहीं होता। फॉर एग्जांपल बायर या बायर का एजेंट मेरी फैक्ट्री से आकर लॉफुली गुड्स की पोजीशन ले लेता है तो रास्ता क्या हो जाता है? शुरू ही नहीं होता। जब बायर या बायर का एजेंट रास्ते में से सामान ले लेता है तो भी ट्रांजिट क्या हो जाता है? खत्म। जब गुड्स सेलर ने बायर या बायर के एजेंट को ट्रांसफर कर दी है, कर दी है तो भी वो क्या हो जाती है? ट्रांजिट क्या हो जाती है जी? खत्म। ठीक बात है जी। Lawfully take the possession by buyer और एजेंट ऑफ the buyer. उसके बाद बात करता है एसआईटी कैसे यूज होती है, ये पढ़ लेना, किसी काम का नहीं है। फिर बात करता है सेक्शन 53। सेक्शन 53 कहाँ गया हमारा? राइट टू रीसेल, ये हमने कर लिया था पूरा, बड़ी डिटेल में कर लिया था। अगर मेरी गुड्स हैं पेरिशेबल नेचर की और अगर मेरी गुड्स हैं नॉन पेरिशेबल नेचर की। पेरिशेबल नेचर के अकॉर्डिंग नोटिस की बात करी थी हमने, नॉन पेरिशेबल के लिए हमने नोटिस की बात की थी। ये रहा जी effect of sub sale और pledge by the buyer, section 53, effect of sub sale और प्लेज बाय the buyer. इससे unpaid seller के किसी भी राइट पर कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये था 54 राइट टू रीसेल। ये सारे सेक्शन हमारे हो चुके हैं।
उसके बाद बात करता है जी right of unpaid seller against buyer. अब की बार बार की बात आ गई तो कौन कौन से सेक्शन थे याद करो सर, सेक्शन थे 56, 55 था, 55, 56, फिर सीधा 60, फिर 61, ये चार सेक्शन है। सेक्शन 55 क्या था, शू फॉर द प्राइस, आपने प्राइस मांग लिया। सेक्शन 52, 55 के बाद 56 किसका था, sue for damage for non acceptance. उसके बाद क्या था, repudiation contract before due date, section 60 और सेक्शन 61 क्या था, शू फॉर द इंटरेस्ट। उसके बाद बात करता है राइट ऑफ बायर। ध्यान से देखें क्या लिखा हुआ है, बायर के राइट अगेंस्ट सेलर, यानी कि अब की बात डिफॉल्टिंग पार्टी कौन है, सेलर। तो बायर के पास जो राइट आएँगे वो कौन कौन से आएँगे, सेक्शन 57 से शुरू हो जाओ सर, 57, 58, 59, 60 और 61। 57 किसका था, damage for the non delivery. 58 किसी का था, specific performance. Point number 1, point number 2, non delivery के लिए डैमेज मांग लो। 57 स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करा दो। 58 क्या हर कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करा दो? नहीं, जब कोर्ट की डिस्क्रिप्शन है कि वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस अवार्ड करे या ना करे। नॉर्मली स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कब अवार्ड की जाती है, जब डैमेज रुपीज में एडिक्वेट रेमेडी नहीं होती। ये पावर की पास कोर्ट है, the power of the court to order specific performance subject to provision of the special relief act 1963। उसके बाद बात करता है अगर आपने वारंटी तोड़ दी तो सेक्शन 59, सेक्शन 60 एज it is है, repudiation of contract before due date, anticipatory breach, actual breach वाला, और लास्ट पॉइंट है जी शू फॉर इंटरेस्ट। उसके बाद बात करता है ऑक्शन सेल। ऑक्शन सेल का सेक्शन कौन सा है जी, 64, ठीक है जी। ऑक्शन सेल मुझे उम्मीद आपको याद होगा, एक इसके अंदर था, एक इसके अंदर हमने बात की थी बिड, एक बार बात हमने क्या की थी जी बिड, दूसरा बात की गई थी बिडर, एक हमने करा था नॉकआउट एग्रीमेंट, ठीक है जी। एक हमने वर्ड पढ़ा था रिजर्व प्राइस। मुझे उम्मीद है छोटी छोटी आसान चीजें आपको याद होंगी। हमने एक ऑक्शन सेल करी, ऑक्शन सेल कौन कर सकता है, गुड्स का मालिक या उसका एक एजेंट, और वो क्या करेगा, एक प्रॉपर प्लेस डिसाइड करेगा, प्रॉपर डेट डिसाइड करेगा और गुड्स को रख देगा, और भैया हाईएस्ट बिडर को वो क्या देगा, गुड्स। क्या हाईएस्ट बिडर को गुड्स सेल करना compulsory? Answer is big no. Highest bidder ने जो हाईएस्ट बिड दी है उसने एक ऑफर दिया है, अब सेलर की मर्जी उस ऑफर को एक्सेप्ट करे या ना करे। तो उसके बाद होता है कि रिजर्व प्राइस, कि सेलर कहते हैं कि साहब मैं ये चीज़ बेचना चाहता हूँ, कम से कम इतने रुपए से इसकी बिड शुरू कर दो, that is called reserve price. अगला पॉइंट, क्या सेलर अपना एक एजेंट एज ए बिडर बिठा सकता है? आंसर is yes. अगर वो बिठाएगा तो सबको इन्फॉर्मेशन देगा, इन्फॉर्मेशन देनी जरूरी है। अगर उसने इन्फॉर्मेशन दी है तो वो वैलिड है, अकॉर्डिंग टू लॉ है, लेकिन अगर उसने इन्फॉर्मेशन नहीं दी तो फ्रॉड माना जाएगा। दूसरी बात, क्या, क्या सेलर ऑक्शन सेल के अंदर एक से ज्यादा अपने रिप्रेजेंटेटिव अपने बिडर बिठा सकता है? Answer is big no. ये हो गया आई थिंक चैप्टर खत्म, इतना ही कर लें बहुत है। सभी बच्चों को बहुत बहुत thank you.